प्रभु यीशु मसीह के नाम में प्रभात वंदन। जकरिया की पुस्तक दसवां अध्याय पहली आयत। बरसात के अंत में यहोवा से वर्षा मांगो, यहोवा से जो बिजली चमकाता है, और वह उनको वर्षा देगा और हर एक के खेत में हरियाली उग जाएगा। संसार के सभी विश्वासी गण आत्मिक बढ़ोतरी और आत्मिक उठाव के लिए इन दिनों बहुत ही सख्त रीति से प्रार्थना कर रहे हैं, लेकिन क्यों प्रार्थना के हिसाब से बढ़ोतरी नहीं हो रही है? संकोच में रहने वाला मनोभाव, स्वार्थता से भरा हुआ मन लेकर प्रार्थना करने से परमेश्वर के सामने वे प्रार्थना फलवंत नहीं होगी। उठाव दूसरों में नहीं बल्कि हम में पहले होना जरूरी है। वचन के रक्षक खुद को समझकर उठाव के लिए प्रचारक बनकर हर सदियों में सामने आने वाले हैं। खुद की कलीसिया और समूह के उठाव का अंगीकार करके और उसके बाहर की बातों पे विमर्श करना पवित्र लोगों पे नहीं भाता है। हृदयों में दरार डाल के, कलीसियाओं में ऊंची दीवार खड़ी करके, परमेश्वर के राज्य को गिरा के खुद के राज्य को ऊंचा उठाने की सोच में बहुत लोग आज बंधे हुए हैं। कभी भी प्रचार करने से आत्मिक उठाव नहीं होगा, वह सिर्फ प्रार्थना करने से ही प्राप्त होगा। एक कलीसिया के सभी गण एकजुट होकर प्रार्थना करते हैं तो उस कलीसिया में एक उठाव होता है। जब एक शहर या जगह के सभी कलीसियाएं एक मन से एकजुट होकर प्रार्थना करते हैं तो उस जगह के ऊपर परमेश्वर तब ही उठाव भेजते हैं। स्वार्थता छोड़कर क्रिस्तु का हृदय वाले बनकर प्रार्थना की आत्मा में हम उठें, हमारी पीढ़ियों पे परमेश्वर बड़ी आत्मिक बढ़ोतरी भेजेगा। जब तक प्रभु उठाव भेजे तब तक सबको एकजुट होकर प्रार्थना करने में परमेश्वर कृपा प्रदान करे। आइए हम प्रार्थना करें। हे हमारे स्वर्गीय पिता परमेश्वर, इस सुंदर सुबह के लिए तेरा स्तुति और धन्यवाद करते हैं। आत्मिक उठाव के लिए प्रभु आप हमको तैयार करना और वो हमसे आरंभ होने में आप हमको कृपा प्रदान करना। प्रार्थना सुना इसके लिए धन्यवाद। प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन।